Welcome to Libraria Study. CCC classified catalogue code. आज हम इसकी एंट्रीज देखेंगे। तो CCC में टू टाइप की एंट्रीज होती है, main entry and added entry. Okay, तो जो एडेड एंट्री की जितनी भी एंट्रीज होती है ना, उस एंट्रीज का मेन एंट्री का जो कार्ड होता है उसके पीछे हम tracing करते हैं, ठीक है। इसमें tracing main entry card के ही पीछे बैक साइड पोर्शन में इसकी tracing की जाती है, ओके। लेकिन एग्ज़ाम में तो हमें एक अलग से ही कार्ड बनाना होगा या गिवन होगा, तो उसमें ही हम tracing लिख के और उसकी tracing कर देंगे मेन एंट्री के नेक्स्ट में, नेक्स्ट कार्ड में, ओके। बाकी वैसे ओरिजिनली लाइब्रेरीज़ में यही होता है कि मेन एंट्री के पीछे tracing करी जाती है। और एडेड एंट्रीज होती है इसमें क्रॉस रेफरेंस एंट्री, जिसे सी आर ई भी बोलते हैं, class index entry C I E, book index entry B I E, cross reference entry C R I E, okay. तो ये इसकी एंट्रीज होती है एडेड एंट्रीज। अब जैसे इसमें है ये बी आई ई, तो बी आई ई में ऑथर एंट्री होती है, author B I E, collaborator B I, title and series. तो ये बी आई ई का पार्ट है, ठीक है। तो बी आई जब हम बनाएंगे तो बी आई ऐसे होती है कि ऑथर की एंट्री बनती है, कोलैबोरेटर की एंट्री बनती है, टाइटल की बनती है और सीरीज़ की बनती है इसमें, ओके। और जो कोलैबोरेटर की एंट्री होती है, तो कोलैबोरेटर कितने टाइप्स के मैंने बता रखा है आपको पहले ए सी आर में भी, बट इसमें वापस बता देती हूँ कि कोलैबोरेटर में होते हैं editor, compiler, translator, reviser and illustrator. तो इनमें से कोई भी होता है तो उसे हम कोलैबोरेटर ही मानते हैं। एडिटर को भी कोलैबोरेटर ही होता है, कंपाइलर भी, ट्रांसलेटर भी, रिवाइज़र भी और इलस्ट्रेटर भी। तो इन अगर ये दिए हुए होते हैं क्वेश्चन में तो इनकी अलग से एंट्री हमें बनानी है। उसके अलावा जो सी आर आई ई होती है, ठीक है ना, क्रॉस रेफरेंस इंडेक्स एंट्री, उनमें होती है एक बनती है alternative name entry, variant form of word entry, pseudonym real name entry, editor of series entry and generic name entry. ये मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगी कि कैसे बनानी है, okay, question wise. I hope it is clear. ये होता है मेन कार्ड, ठीक है। तो मेन कार्ड में ये लीडिंग सेक्शन है, तो इस लीडिंग सेक्शन में हम यहीं पर इस जगह से, ओके, जहाँ मैं पॉइंट कर रही हूँ, यहाँ से हम इसका कॉल नंबर लिखते हैं, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं कॉल नंबर, और ये अगर बड़ा कॉल नंबर हो तो यहाँ तक इसको हम स्ट्रेच कर सकते हैं, यहाँ तक लिख सकते हैं। फिर जैसे कॉल नंबर में आपको पता ही है क्लास नंबर बुक नंबर आता है, तो पहले क्लास नंबर यहाँ तक आ गया, थोड़ा स्पेस छोड़ा, फिर हल्का सा स्पेस छोड़ के बुक नंबर आ जाएगा। हेडिंग सेक्शन, हेडिंग सेक्शन में जो भी ऑथर होते हैं इसके, ठीक है ना, उनका नेम आता है, ऑथर्स का नेम आता है इधर हेडिंग सेक्शन में।
टाइटल, टाइटल आ जाएगा बुक का, इसका सब टाइटल आ जाएगा, कोई सब टाइटल होगा तो इसके टाइटल के बाद में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एडिशन आ जाएगा, कोलैबोरेटर, जो भी कोलैबोरेटर होंगे जैसे एडिटर, ट्रांसलेटर, इलस्ट्रेटर, कोई भी अलग से दे रखे होंगे उनका कोलैबोरेटर का नेम आ जाएगा यहाँ पर। नोट सेक्शन में यहाँ पे सीरीज़ आती है, ठीक है, इधर यहाँ से सीरीज़ लिखी जाती है ब्रैकेट में नोट सेक्शन में, और इधर इस जगह ओके यहाँ एक्सेशन नंबर आता है, जो बीच का है ना ये, ये फर्स्ट वर्टिकल सेकंड वर्टिकल के बीच में यहाँ पर एक्सेशन नंबर आ जाता है। उसके बाद ये Main एंट्री का बैक साइड होता है, इस पर हम tracing बनाते हैं। तो एग्ज़ाम में तो आपको दूसरा एक बना के ऐसे ब्लैंक सा होता है ये, ठीक है, इसमें कोई लाइंस नहीं होती है, ब्लैंक ऐसे होता है, इधर आपको बनाना है। तो जो भी एडेड एंट्रीज बनेगी तो उस एंट्रीज़ के हिसाब से ही हम tracing कर देते हैं, ठीक है ना। एडेड एंट्रीज़ की जो ऊपर का जो लीडिंग सेक्शन में जो भी हम लिखते हैं उस हिसाब से यहाँ पर जो हेडिंग सेक्शन का आता है, लीडिंग का नहीं, हेडिंग सेक्शन का, वो यहाँ हम लिख देते हैं। तो जैसे क्लास इंडेक्स एंट्री का यहाँ लिख देंगे, बी आई का यहाँ, सी आर ई का यहाँ और सी आर आई ई का यहाँ पर, ठीक है। चलो अब जल्दी से हम एंट्रीज देखते हैं। ये हमारी एक क्वेश्चन है, इसके थ्रू ही हमको एक एंट्रीज बनानी है, ओके। तो इस क्वेश्चन के थ्रू ही ये हमें एक क्वेश्चन दे रखा है, इसके थ्रू मैं एंट्रीज एक्सप्लेन करूँगी ये कैसे बनाई जाती है एंट्रीज, और मैं आपको कुछ नोट्स भी लिखवाऊँगी, तो आप प्लीज़ उसे नोट कर लीजिएगा। वो आगे आपको जितनी भी एंट्रीज होती है ना इसकी किसी भी टाइप की, उन सब में आपको हेल्प करेगा, ठीक है। क्योंकि सारी एंट्रीज ऐसे ही बनाई जाती है, कुछ कुछ डिफरेंस ही होता है इनमें, ज़्यादा नहीं होता। CCC में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तो अगर ये आपको बनानी अच्छे से आ गई तो आप पूरा CCC की आगे की एंट्रीज भी अच्छे से कर लेंगे। तो आप ये देख लीजिए अच्छे से क्वेश्चन, ओके। तो यहाँ टाइटल दे रखा है, ये सब टाइटल दे रखा है, ये ऑथर का नाम दे रखा है, ठीक है। हमें इससे मतलब नहीं है, ये जो चेयरमैन ये लिखा है ना, ये इससे मतलब नहीं है इसमें, इसमें सिर्फ ऑथर से मतलब है, एडिशन से मतलब है, एडिटर या ट्रांसलेटर, कंपाइलर, इलस्ट्रेटर, ये कुछ यहाँ दिया होता तो उनसे मतलब है, ठीक है ना। तो ये एडिटर हो गया, इनसे मतलब है हमें। अब ये मतलब नहीं है हमें इससे कि ये दे रखा है इसका पब्लिकेशन हाउस का, ये यूजलेस है ऐसे इंफॉर्मेशन, ठीक है। ये एच टी पी सीरीज़ है, ठीक है ना, सीरीज़ की पहचान होती है, जैसे नंबर लिखा है इसमें नंबर सेवन, तो ये इससे हमें मतलब है।
सीरीज़ से ये हमें लिखनी है सीरीज़, ठीक है ना, एंट्री में, Main एंट्री में। इसका एक्सेशन नंबर है, इससे मतलब है, साइज़ पेजेस से कोई मतलब नहीं है, कॉल नंबर है वो हमें लिखना है। ये नोट दे रखा है, ठीक है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो इसमें एक एडिशनल क्लास नंबर दे रखा है, मैं भी बताऊंगी आपको इसको कैसे करना है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और नीचे ये दे रखा है जो इसका ऑथर है उसका बॉर्न ईयर लिखा है, तो ये कैसे लिखना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। चलिए देखते हैं इसकी एंट्रीज कैसे बनानी। ओके, ये इसकी Main एंट्री है। तो ये ऊपर में यहाँ पे लिखा है इसका, ठीक है, call number, class number and book number. तो इस जगह आ गया क्लास नंबर, ठीक है, थोड़ा स्पेस छोड़ के ये बुक नंबर आ गया। तो ये कॉल नंबर हमें यहाँ से लिखना है, ठीक है ना, इस जगह से स्टार्ट करना लिखना। और ये अगर बड़ा हो तो यहाँ तक चला जाता है, और इन दोनों के बीच में स्पेस छोड़ने का ध्यान रखना है, class number and book number के बीच में। और ये पेंसिल से ही लिखा जाएगा, ठीक है, इसको हमें पेंसिल से ही लिखना है। उसके बाद यहाँ पर हमारे ऑथर का नाम आ गया, ठीक है, ये इसका जो हेडिंग सेक्शन है यहाँ ये ऑथर का नाम आ गया। तो ऑथर का नाम कैसे लिखेंगे, जो उसका सरनेम है ना वो कैपिटल में आता है, सरनेम हमेशा कैपिटल में लिखते हैं, और जो उसका फोर नेम है, जो उसका फर्स्ट नेम है वो हम ब्रैकेट में रनिंग में ही लिखते हैं, ठीक है ना, ये कैपिटल में नहीं लिखते हैं, रनिंग में लिखते हैं, उसे ब्रैकेट में क्लोज कर देते हैं। फिर मैंने आपको बताया था कि नीचे अलग से उसकी बर्थ ईयर दे रखा है, तो बर्थ ईयर भी हम उसका ब्रैकेट में डाल देंगे, उसके बाद डॉट लगा देंगे। फिर आ गया इसका टाइटल। अब टाइटल से पहले आपको ध्यान रखना है कि कोई भी इनिशियल हो, कोई भी आर्टिकल हो, जैसे ए एन दी आपको पता है, तो ये हमें नहीं लगाने हैं। अब इसमें लिखा होता अ चाइल्ड डेवलपमेंट, तो ए हटा देंगे, दी चाइल्ड डेवलपमेंट तो दी हटा देंगे, एन लिख के होता कुछ, ए एन एन लिख के होता वो हटा देते, तो उसमें आर्टिकल हटा दिए जाते हैं, ठीक है ना, जो टाइटल होता है उसमें से हटा दिए जाते हैं, तो ये ऐसे होता है। तो ये आ गया चाइल्ड डेवलपमेंट, रनिंग में ही लिखना है। फिर कॉलन लगा के इसका सब टाइटल आ गया। अब सब टाइटल में कुछ भी होगा ना, ए एन डी वो लिखना है, उसे नहीं हटाना है, सब टाइटल में आप लिख सकते हैं। और देखिए ये सब टाइटल भी रनिंग में ही आएगा, उसके बाद डॉट लग जाएगा, ठीक है, यहाँ पे फुल स्टॉप लग जाएगा। उसके बाद एडिशन लिखते हैं, तो एडिशन कैसे लिखते हैं, अब जैसे फर्स्ट एडिशन हुआ वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब सेकंड थर्ड ये होगा तो कैसे लिखेंगे, E D three, E D two जैसे भी होगा, ठीक है। उसके बाद डॉट लगा देंगे, डॉट लगाने का ध्यान रखना है। फिर एडिटर है जैसे ये, तो ई डी बाय नहीं है, एडिटेड बाय, यानी कि ई डी बाय या एडिटर का नाम आ गया, और उसके बाद डॉट लगा दिया। अब यहाँ पे ट्रांसलेटर होता तो टी आर बाय हो जाता, कंपाइलर होता तो C O M P by हो जाता, इलस्ट्रेटर होता तो I double L bye हो जाता, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से लिख देंगे हम इसका।
उसके बाद में सीरीज़, अब सीरीज़ मैंने आपको बताई थी, तो सीरीज़ कैसे लिखेंगे, ब्रैकेट में, ब्रैकेट में सीरीज़ आ गई, ठीक है, एज इट इज़ इसको रनिंग में लिख देंगे हम, नाम इसका जो भी है, फिर डॉट लगा के अब उसका एडिटर का नाम लिखा था, ठीक है ना, तो डॉट लगा के ई डी बाय और सीरीज़ के एडिटर का नाम आ गया। उसके बाद डॉट सेवन, तो इस सेवन क्या है, ये नंबर है, सीरीज़ का नंबर, तो डायरेक्ट इसको ऐसे लिख देंगे, डॉट लगाने के बाद नंबर सेवन है, सिक्स है, फाइव है, जो भी है, तो एडिटर के बाद डॉट लगा के ये लिखा जाएगा, ठीक है ना। फिर ब्रैकेट क्लोज, फिर डॉट आ जाएगा। ये हमारा एक्सेशन नंबर हो गया। इसमें एक्सेशन नंबर हमेशा नीचे लिखा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर इसका एक्सेशन नंबर हो गया। अब ये इसने tracing बनाई है, ये tracing मैं आपको बाद में एडेड एंट्रीज़ के बाद में ही ढंग से एक्सप्लेन कर पाऊँगी, पर आप देख सकते हैं कि ये सी आर ई है, जो मैंने बताया था ना आपको एडिशनल दे रखा था, इसमें एक क्लास नंबर जो एडिशनल दे रखा था, तो वो यहाँ पर हमने नंबर लिख दिया, तो वो सी आर ई है, ठीक है ना। तो सी आर ई क्यों आ जाएगी यहाँ पर, C R C R E, C R E तभी बनाई जाती है जब एडिशनल हमको दिया हुआ होता है, ठीक है ना। एडिशनल नंबर हमें नहीं दिया होता है ना, additional call number, class number, कुछ एडिशनल दिया होता है क्लास नंबर, तभी हम सी आर ई बनाते हैं। और सी आई ई, ठीक है, ये यहाँ बना दी सी आई ई। सी आई ई कैसे बनती है, ये चेन प्रोसीजर खुल होता है, इसको खोल के बनाते हैं, ठीक है ना। तो ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी कैसे। बी आई मैंने बताया था, ऑथर बी आई होती है, कोलैबोरेटर बी आई, ये जो भी होती है, सीरीज़ बी आई, तो वो हो गई, तो लिख दिया ये ऑथर का आ गया, ऑथर बी आई बन गई, या एडिटर बी आई, ये सीरीज़ बी आई, ठीक है। उसके बाद सी आर आई ई, तो इसमें सी आर आई ई एक ही बनेगी कि जो सीरीज़ का एडिटर दे रखा था उसकी बन जाएगी, ठीक है। तो वो भी बन के उसके बाद यहाँ पर ऐसे आ जाएगी। तो ऐसे इसकी tracing की जाती है, वो हम बाद में समझेंगे, ठीक है। अब देखते हैं इसके एडेड एंट्रीज। एक और बात यहाँ पे नोट करने लायक है कि अगर सीरीज़ में भी इनिशियल्स हो ए एन डी, तो वो भी यहाँ से हटा लिए जाएंगे, ठीक है। तो ये आप नोट कर लीजिएगा, ये नोट कर लीजिए आप एडेड एंट्रीज, ठीक है। तो एडेड एंट्रीज होती है, सबसे पहले बनती है सी आर ई, फिर बनती है class index entry C I E, फिर book index entry and then cross reference index entry. तो जो सी आर ई है क्रॉस रेफरेंस एंट्री, ये तभी बनाई जाती है जब हमें जो क्लास नंबर दे रखा होता है, ठीक है ना, एडिशनल कॉल नंबर तो हमें गिवन होता ही है, उसके एडिशनल भी अलग से क्लास नंबर नीचे नोट सेक्शन में कहीं गिवन हो तभी हमें ये बनानी है, ठीक है। चलिए देखते हैं, ये नोट आप अच्छे से कर लीजिए। एडेड एंट्रीज ये होती है फोर टाइप्स की, ठीक है।
अब हम बनाने जा रहे हैं सी आर ई, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं कि यहाँ देखिए ये कॉल नंबर इसने दे रखा है, मेन जो कॉल नंबर है ये ये है, ठीक है ना, ये क्लास नंबर, ये बुक नंबर, तो ये बन गया कॉल नंबर, ये पूरा कॉल नंबर है। अब इसने एडिशनल यहाँ पे देखिए क्लास नंबर दे रखा है, क्लास नंबर एस थर्टीन, तो यहाँ एडिशनल दे रखा है ना, इसीलिए हमें सी आर ईज़ की बनानी पड़ेगी, ठीक है। देखते हैं, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था वो एडिशनल दे रखा था इसमें क्लास नंबर, तो उसको यहाँ लिख देंगे, जैसे लिख दिया एस थर्टीन, ठीक है। फिर लिखेंगे सी ऑल्सो, इसको अंडरलाइन कर देंगे। उसके बाद जो हमारा मेन कॉल नंबर था, ठीक है ना, एस वन के सेवन, वो आ जाएगा। फिर जो हमारा ऑथर थे, ठीक है ना, ऑथर का सरनेम आ जाएगा रनिंग में, उसके बाद डॉट लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा हमारा टाइटल, ठीक है। ये, ये हमारा क्या नोट सेक्शन में भी दे रखा था, मैं आपको बता दूँ, ये देखिए, ठीक है ना, इसका हमने ये लिख दिया था सरनेम ऐसे कैसे रनिंग में, उसके बाद एडिशन लिख दिया था। उसके बाद यहाँ पर हमने ये जो दे रखा है ना यहाँ पे P four zero one dash four three four, ये लिखना है, ठीक है। ये देखिए, है ना, आ गया यहाँ पर सरनेम आ गया, डॉट आ गया, टाइटल का नाम आ गया, डॉट आ गया, एडिशन आ गया, ई डी थ्री, फिर डॉट लगाना है और फिर वो एडिशनल कोई पेज नंबर लिख रखे हो नोट सेक्शन में, वो हमें एज it is लिख देना है। तो ये हमारी बन गई सी आर ई। ओके, अब ये ध्यान रखना, यहाँ पर भी ये जो कॉल नंबर है इसे पेंसिल से लिखना है, यहाँ पर, यहाँ पे सॉरी ये क्लास नंबर है इसे पेंसिल से लिखना है, ये कॉल नंबर है इसे भी पेंसिल से लिखना है ना, इन्हें पेंसिल से लिखना होता है। अभी सी ऑल्सो लिखा है, इसको अंडरलाइन करेंगे, डॉट नहीं लगाएंगे। कभी भी हम यहाँ कॉल नंबर लिखेंगे उसके बाद डॉट नहीं लगाएंगे। सरनेम आता है ऑथर का, उसके बाद डॉट है, टाइटल आता है उसके बाद डॉट है, एडिशन के बाद डॉट है, एंड then ये जो पेज दे रखे हैं उसके बाद डॉट है। ओके,
है सी आई ई पे। सी आई ई होती है क्लास इंडेक्स एंट्री। तो जो हमारा क्लास नंबर दे रखा था ना, जो हमारा कॉल नंबर दे रखा था, उसमें ये हमारा क्लास नंबर था एस वन, ठीक है। तो हम इसे चेन प्रोसीजर से ओपन करेंगे, उसके लिए हमें कॉलम क्लासिफिकेशन की बुक की ज़रूरत होगी, ठीक है ना, जो क्लासिफिकेशन की बुक है कॉलम क्लासिफिकेशन उसकी। तो कॉलम क्लासिफिकेशन में एस पे क्या है, एस पे है साइकोलॉजी सब्जेक्ट, ठीक है। अब देखेंगे ना तो साइकोलॉजी एस से डिनोट होता है, तो एस पे साइकोलॉजी है, और वन पे है चाइल्ड, ठीक है। तो एस वन हो गया चाइल्ड साइकोलॉजी, ठीक है, एस से साइकोलॉजी। एंड साइकोलॉजी में आप देखेंगे जो नीचे वन लिखा होगा, वन पे चाइल्ड है, ठीक है। तो ये इसका हो गया चाइल्ड साइकोलॉजी।
तो अब हमें कैसे बनानी है, तो चेन प्रोसीजर में जैसे खुलती रहती है चेन्स, ठीक है ना। अब जैसे यहाँ पे एस थर्टी फाइव होता, फिर कॉलन लगा के कुछ और होता, तो वो ऐसे करके चेन प्रोसीजर खुलता है। तो जो लास्ट वाला होता है ना, उसको हम पहले लिखते हैं, ठीक है ना। चेन प्रोसीजर में यही होता है। तो जैसे चाइल्ड है ये पहले लिखा जाएगा, फिर साइकोलॉजी लिखा जाएगा, ठीक है। देखते हैं। ओके, तो हमारे कार्ड में हमने ये लिख दिया, पहले आ गया चाइल्ड, फिर कॉमा लगा के साइकोलॉजी, ठीक है। तो ऐसे ये चेन खुलती रहती है, जो लास्ट का है वो आएगा, फिर कॉमा के नेक्स्ट आ जाएगा, फिर कॉमा लगा के नेक्स्ट, तो ऐसे करके लिखा जाता है, ठीक है ना। यहाँ से ये स्टार्ट होता है लीडिंग लाइन पे, फर्स्ट वर्टिकल से यहाँ से ये स्टार्ट होता है और ये कैपिटल में आता है। तो जैसे जैसे हम चेन खोलते हैं, जो नंबर निकल के आता है जो उसका कॉलम से, तो वो उसको कैपिटल में ही लिखना है, ठीक है। तो कैपिटल में आ गया, डॉट लगा दिया, फिर ये लाइन लिखी जाती है। देखिए ये सब में ही लिखनी है हमें। तो जो फर्स्ट जो एंट्री बनती है ना इसकी सी आई ई की, उसमें तो ये पूरा ही आता है, फॉर से लेके नंबर तक पूरा आता है। नेक्स्ट में क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। तो ये है, ये आपको लाइन लिखनी है, for documents in this class and its sub divisions comma see the classified part of the catalogue under the class number. Class number के बाद डॉट नहीं लगाना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने यहाँ क्लास नंबर लिखना है, ठीक है ना। तो ये जो भी क्लास नंबर होगा वो यहाँ आ जाएगा, जो हमने खोला है ना पूरा जितना तक, वो पूरा यहाँ क्लास नंबर आएगा। और ये पेंसिल से लिखेंगे इसको भी, ठीक है ना। इसको पेंसिल से लिखना है एस वन को, ये तो सब पेन से आएगा, बट ये एस वन है जो क्लास नंबर, ये पेंसिल से आएगा, ठीक है। अब इसकी नेक्स्ट देखते हैं एंट्री। अब ये साइकोलॉजी, ठीक है, साइकोलॉजी आ गया डॉट, फिर फॉर डॉक्यूमेंट्स करके डैश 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 लगा के लास्ट में बस क्लास नंबर और यहाँ एस आ गया, ठीक है। तो ये एस से साइकोलॉजी था तो ये इतना ही आएगा। तो इस तरीके से इसके चेन प्रोसीजर खोल के हम क्लास इंडेक्स एंट्री बनाएंगे। उसके बाद एक ध्यान हो तो आपको एक एडिशनल क्लास नंबर दे रखा था, ठीक है ना, एस थर्टीन, उसकी भी हमें बनानी है चेन प्रोसीजर से खोल के। तो उसकी ऐसे बन जाएगी कि थर्टीन पे है इन्फेंट और एस से साइकोलॉजी है ही, तो इन्फेंट कॉमा साइकोलॉजी, फिर वही for document dash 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 class number और ये एस आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो इतना ही, बस एक ही एंट्री इसकी बना देंगे हम तो शो करने के लिए, इतना ही काफ़ी है, ठीक है। बाकी जो मेन हमारा कॉल नंबर दिया होता है, मेन कॉल नंबर के क्लास नंबर को हमको पूरा खोलना है चेन प्रोसीजर से और उसकी एंट्री बनती जाती है।
नेक्स्ट देखते हैं हम। तो अब हम बनाने जा रहे हैं बी आई ई, ठीक है, B I E book index entry. अब बुक इंडेक्स एंट्री का मैंने आपको बताया था कि ऑथर की एंट्री बनती है, ठीक है ना, जो मेन ऑथर है या जॉइंट ऑथर है, दो ऑथर्स हुए जैसे जॉइंट है, उनकी एंट्री बनती है। कोलैबोरेटर की बनती है। कोलैबोरेटर कौन कौन से हैं? Editor, compiler, translator, reviser and illustrator. उसके बाद ये जो टाइटल एंट्री है ना, ये मेन टाइटल की एंट्री नहीं होती। अगर हमें टाइटल से समझ नहीं आ रहा कि ये जो उसका टाइटल दे रखा है उसे समझ नहीं आता कि सब्जेक्ट क्या है इसका, ठीक है ना, किस बारे में बुक लिखी गई है हमें समझ नहीं आ रहा, तो ही ये टाइटल एंट्री बनती है, अदरवाइज़ ये नहीं बनती है। ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है, तब से कुछ समझ नहीं आता तभी ये टाइटल एंट्री बनाई जाती है। मेन टाइटल की नहीं बनती है, मेन टाइटल से अगर समझ नहीं आ रहा उसका सब्जेक्ट तो ही बनती है। सीरीज़ एंट्री सीरीज़ की बनेगी, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो अब हमारी ये पहली है, ठीक है ना, ऑथर की, ऑथर बी आई। तो यहाँ पर आ गया ऑथर का नाम, कैसे आएगा, जैसे मेन एंट्री में लिखा था हमने, ठीक है ना, ये कैपिटल में आ गया और ये जो इसका फर्स्ट नेम है जिसे वो नेम भी कहा जाता है, इसे ब्रैकेट में लिखना है। और ये ईयर दे रखा होगा तो वो भी ईयर आ जाएगा ऐसे के ऐसे, ठीक है ना, फिर डॉट लगा देंगे। तो ये इस हिसाब से हमें करना है। अगर यहाँ पर दो ऑथर्स दे रखे हैं, जैसे इसका नाम आ गया, फिर एंड लगा के दूसरे का भी नाम ऐसे ही आ जाएगा, और दो से ज़्यादा ऑथर्स हैं तो एंड अदर्स आ जाएगा, ठीक है ना, मोर देन टू ऑथर्स है तो एंड अदर्स करके आ जाता है ये। तो ये मेन एंट्री में जैसे होता है ना वैसे ही ये यहाँ पे लिखा जाता है, ऑथर की ऐसे बनती है। उसके बाद यहाँ पर जो उसका टाइटल है वो आ जाएगा बिना किसी इनिशियल्स के, ठीक है ना, सिर्फ टाइटल आएगा, सब टाइटल नहीं आएगा। उसके बाद डॉट लगा के एडिशन आ जाएगा ई डी थ्री, जैसे इसका है एडिशन, फिर डॉट आ गया, ठीक है। तो ये हमें हमारी बन गई ऑथर बी आई ई। एक मेन चीज़ है यहाँ पर, ये जो हम लिखेंगे ना, जैसे ये हमने टाइटल लिख दिया, एडिशन लिख दिया, उसके बाद ये हमारा कॉल नंबर लिखेंगे हम, ठीक है ना, इसे पेंसिल से लिखना है। और अगर जैसे कोई टाइटल बड़ा होता है या स्पेस नहीं रहती तो इसको थोड़ा नीचे, जैसे ये यहाँ तक आ गया, मान लीजिए फिनिश यहाँ तक हो रहा है, ठीक है ना, एडिशन जैसे ई डी थ्री यहाँ तक आ रहा है, तो फिर ये इसके जस्ट नीचे यहाँ पेंसिल से ये लिख देंगे एस वन के सेवन, जो इसका कॉल नंबर है, ठीक है, ऐसे लिखा जाता है। ये जो भी कॉल नंबर दे रखा होगा उसको पेंसिल से लिखना है। यहाँ स्पेस है तो यहाँ आ जाएगा, अदरवाइज नीचे आएगा। ओके,
अभी बनेगी कोलैबोरेटर बी आई। ओके, तो ये जो हमारे एडिटर थे, जो हमारे कोलैबोरेटर है ना, उनका आ जाएगा सरनेम, फोर नेम में नाम, फर्स्ट नेम ये ब्रैकेट में आ गया, कॉमा लगा के जो भी उनका डेजिग्नेशन है, जो भी है, जैसे एडिटर है तो ईडी आ जाएगा, ट्रांसलेटर है टी आर आ जाएगा, इलस्ट्रेटर है I double L आ जाएगा, और उसको अंडरलाइन कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ डॉट आ जाएगा, फिर यहाँ इनका सरनेम आ गया, जो हमारे मेन ऑथर है उनका सरनेम आ जाएगा, कॉलन लगा के हमारा टाइटल आ जाएगा, डॉट लगा देंगे उसके बाद टाइटल के बाद, फिर एडिशन आ जाएगा, जो भी एडिशन है फिर डॉट लगा देंगे, उसके बाद हमारा ये कॉल नंबर आ जाएगा पेंसिल से यहाँ पर। तो ये बन गई हमारी कोलैबोरेटर बी आई ई, ओके। अब टाइटल इंडेक्स एंट्री का तो मैंने आपको बताया ही था कि एडिशनल उससे समझ नहीं आ रहा सब्जेक्ट तो ही ये बनेगी, बहुत रेयरली ऐसे चांसेस होते हैं कि ये बनने की ज़रूरत पड़ती है, वैसे नहीं बनती है ये, ठीक है, तो इसलिए मैं आपको नहीं बता रही हूँ। लेकिन फिर भी आप बनाना चाहेंगे तो फिर ये है कि जो भी फिर आपको टाइटल उसका लग रहा है, समझ आ रहा है, या एडिशनल टाइटल कोई उसका गिवन है, या आपको कोई उसका सब्जेक्ट अलग से उसमें नहीं समझ आ रहा और आप खुद सब्जेक्ट देना चाहते हैं, तो फिर वो है कि जो भी आप टाइटल देना चाहेंगे उसके फर्स्ट टू तो जो है वो तो आ जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए इसमें एक एग्जांपल है, मैं इसी में बताती हूँ बुक में ही आपको, जैसे दे रखा है ये लिविंग विद बुक्स, तो ये लिविंग विद कैपिटल में आ जाएगा, बुक्स ये रनिंग में आ जाएगा डॉट, फिर एडिशन आ जाएगा उसका, जो भी उसका ऑथर है उसका नाम नॉर्मली आ जाएगा बाय लगा के ये, और फिर यहाँ पर वही जो भी क्लास नंबर वगैरह दे रखा है, ठीक है। वैसे ये बनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एडिशनल है ये। उसके बाद ये हमारी ये सीरीज़ बी आई ई सीरीज़ की बुक इंडेक्स एंट्री, ठीक है ना, तो इसे बोलते हैं सीरीज़ इंडेक्स एंट्री। तो ये कैसे बनेगी, सीरीज़ का जो नाम था वो आ जाएगा कैपिटल में, पूरा सीरीज़ का नाम कैपिटल में आता है इसमें, ठीक है। सीरीज़ का जो नंबर है वो यहाँ आता है इस जगह, ठीक है ना, इस जगह आता है सीरीज़ का सिर्फ नंबर। ऑथर का नाम आता है, कॉलन लगाने के बाद यहाँ पर टाइटल का नाम आता है, फिर डॉट लगता है, फिर एडिशन आता है, फिर डॉट लगता है, फिर हमारा ये कॉल नंबर आ जाता है पेंसिल से, ठीक है। तो इस तरीके से सीरीज़ की एंट्री बनाई जाती है। बस ये ध्यान रखना है कि यहाँ से स्टार्ट करना है आपको और कैपिटल में लिखनी है, फिर डॉट लगाना है, नंबर यहाँ लिखना है सीरीज़ का, ऑथर का नाम लिखना है, कॉलन लगा के टाइटल का नाम लिखना है, डॉट लगाना है, एडिशन का नाम, डॉट, और ये कॉल नंबर।
ठीक है, अब ये C R E cross reference index entry, ठीक है, ये देख लेते हैं, ये फाइव टाइप्स की होती है। Alternative name entry, variant form of word entry, pseudo name, real name entry and editor of series entry and generic name entry. इनमें से मैं बता रही हूँ, एग्जाम में मोस्टली किसी भी टाइप का क्वेश्चन आता है ना, तो C R E, C R I E बनानी हमें जब पड़ती है तो मोस्टली ये दो ही काम आती है। एक तो pseudo name real name entry, जो कि सूडो एंट्री जब बनती है, ठीक है ना, तब काम आती है तब। वैसे मोस्टली सब में एडिटर ऑफ सीरीज एंट्री होती है, यही एक ही बनाई जाती है। बाकी जेनरिक नेम, ये स जातीय नाम, अलग से कोई किसी का जेनरिक नेम भी गिवन होता है अगर किसी भी एंट्री में, अलग से दे रखा होगा नोट सेक्शन में या कहीं पे, तो ही ये एंट्री बनती है। Variant form of word entry, किसी वर्ड का कोई वेरिएंट फॉर्म नोट सेक्शन में गिवन हो तो, ऑल्टरनेटिव नेम एंट्री, कोई ऑल्टरनेटिव नेम गिवन हो तो, तो मोस्टली ये नहीं होता है कुछ भी। दो बनती है जिसमें से भी सब एंट्रीज में mostly editor of series entry ही बनती है, और सिर्फ सूडो नेम होता है तो फिर ये बनती है। तो अभी जो हमने क्वेश्चन देखा था तो उसके अकॉर्डिंग तो हमें एक ही एंट्री बनानी है, वो है editor of the series entry, ठीक है। तो ये एडिटर ऑफ सीरीज़ है, तो ये एडिटर का नाम आ गया, जो सीरीज़ में एडिटर लिखे थे ना नीचे, उनका नाम आ जाएगा सरनेम फोर नेम में कॉमा लगा के, ये भाई एडिटर है तो ई डी अंडरलाइन डॉट, फिर सी लिखना है, एस डबल ई सी, उसको अंडरलाइन करना है, और फिर ये जो हमारा सीरीज़ का नाम है, ठीक है ना, इस सीरीज़ के एडिटर थे ना ये, तो सी लिख के इस सीरीज़ का नाम कैपिटल में आ जाएगा और लास्ट में डॉट लगा देंगे, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए एंट्री अब। तो अब हमारी एडेड एंट्री सारी फिनिश हुई, ठीक है। अब मैं आपको बता दूँ tracing कैसे करनी है इन एंट्रीज़ की, ठीक है ना। एंट्रीज़ की tracing यही करनी है कि जो भी यहाँ लीडिंग लाइन पे जो भी चीज़ें होंगी ना, जैसे अब ये है तो ये आ जाएगा ऐसे कैसे tracing में, ठीक है। पिछली एंट्री में भी यहाँ पे जो भी चीज़ थी वो आ जाएगी, उससे पहले एंट्री में वो, ठीक है ना। तो सी आई में जो यहाँ पे था वो आ जाएगा, बी आई में यहाँ पे जितनी भी बी आई है उसकी यहाँ पे जो जो था वो आ जाएगा, है ना। सी आर ई में जो यहाँ पर लिखा था वो आ जाएगा, और फिर सी आर आई ई में जो ये यहाँ है वो आ जाएगा। और मैंने आपको tracing का पूरा बता ही दिया था कि कैसे कैसे आएगा, है ना, उसका मैंने आपको बता दिया था, एक बार और मैं दिखा देती हूँ आपको, ठीक है। आ गई यहाँ पर सी आर ई आ गई, जो ऊपर लिखा हुआ था वो यूँ क्यों आ गया इधर, सी आई ई आ गई, ऊपर जो भी सी आई ई में लिखा हुआ था, ठीक है ना, तीन सी आई बनी थी इस क्वेश्चन में, तीनों का आ गया यूँ क्यों। बी आई में जो ऊपर लिखा था, बी आई में एज इट इज़ ये तीन बनी थी बी आई की, ऑथर एडिटर एंड सीरीज़, ये तीनों की आ गई। और C R I E A की बनी थी सीरीज़ की, है ना, सीरीज़ के एडिटर की, वो ये आ गई, ठीक है।
तो ये हमारी एंट्रीज कंप्लीट हुई, main entry, edit entry and tracing. तो यहाँ पे हमारा CCC कंप्लीट हुआ। Thank you and please like, share and subscribe the channel.